Hello, welcome to our channel Gyan Niti Toward Success. Gyan Niti Toward Success channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। This is BK Jha. मैं BK Jha फिर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। आज हम एक नया चैप्टर Adverb के बारे में डिस्कस करेंगे। एक बात आप सबसे कहना है कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट चैप्टर है Adverb. अगर आप देखेंगे प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को गो थ्रू करेंगे तो आप देखेंगे Adverb चैप्टर से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं। इसलिए इस चैप्टर को आप बहुत सिंसियरली आप कीजिए। तो इसे हम आपको 2-3 वीडियो में, लेक्चर में आपको एक्सप्लेन करेंगे। आज इस सीक्वेंस में हमारा पहला वीडियो है और इस लेक्चर में सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि Adverb का डेफिनेशन क्या है। आप कहेंगे डेफिनेशन तो पूछता नहीं है, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि डेफिनेशन से उस टॉपिक का हमें एक कॉन्सेप्ट क्लियर होता है कि उस टॉपिक को हम कैसे करेंगे। और आप सब अगर Adverb का हिंदी मीनिंग जाने तो इसे क्रिया विशेषण कहते हैं। तो आप डेफिनेशन में अगर आप देखें तो देखेंगे Adverb का डेफिनेशन क्या है। तो adverb is a word which qualifies a verb. तो adverb is a word which qualifies a verb. Adverb is a word which qualifies a verb. तो आप क्या देखेंगे कि Adverb क्या है। Adverb आप देखिए, Adverb जो वर्ड है ये अगर हम इसे अगर Adverb वर्ड को हम अगर देखें तो Adverb क्या है, वर्ब की विशेषता बताता है। तो वर्ब की विशेषता बताने वाले शब्द को, यानी कि क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को हम क्रिया विशेषण कहते हैं। ये डेफिनेशन आप शुरू से पढ़ते आए हैं। तो आप क्या देख रहे हो, जैसे अगर एक कोई एग्जाम्पल ले, she writes slowly. तो आप क्या देख रहे हैं, अगर हम लिखते हैं she writes slowly, तो यहाँ पर ये स्लोली जो वर्ड है ये क्या है, ये Adverb है जो राइट्स क्रिया विशेषण की विशेषता बताता है। उसी तरह से हमारा जो वर्ड है ही रन्स फास्ट, तो रन्स यहाँ पर क्या है, वर्ब है, फास्ट जो है Adverb है। She speaks clearly, तो स्पीक्स क्या है, वर्ब है, और क्लियरली क्या है, Adverb है। अब आइए तो एक जो हम इसके डेफिनेशन जो शुरू से पढ़ते आए हैं कि वह शब्द जो क्रिया की विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। और आप इसको डिफरेंट एग्जाम्पल से आप इसे समझ सकते हैं कि, लेकिन अभी इस लेक्चर में हम आपको फर्दर आगे बताएंगे कि Adverb जो है, Adverb के और भी डेफिनेशंस है। ये not only क्या है, वर्ब की विशेषता बताता है, but different parts of speech की विशेषता बताता है। तो आपको तब महसूस होगा कि Adverb सिर्फ क्रिया की विशेषता नहीं बताता है, बल्कि क्रिया के साथ साथ दूसरे पार्ट्स ऑफ स्पीच को भी के बारे में भी एक्सप्लेन करता है। आइए अब सेकंड डेफिनेशन में अगर हम देखें कि adverb is a word which qualifies an adjective. अब आप कहेंगे कि एडजेक्टिव की विशेषता बताता है, उसे हम क्या कहेंगे, Adverb कहेंगे। और अगर हम देखें you are absolutely right या she is very good girl, तो आप यहां पर क्या देखेंगे, the word absolutely. तो एब्सोल्युटली क्या है, एब्सोल्युटली क्या है, ये Adverb है जो राइट एडजेक्टिव की विशेषता यहां पर बता रहा है। उसी तरह से she is a very good girl, तो वेरी क्या है यहां पर Adverb है, गुड क्या है एडजेक्टिव है, और गर्ल क्या है नाउन है। तो नाउन की विशेषता बताता है यहाँ पर एडजेक्टिव गुड, गर्ल क्या है, नाउन है, तो she is a good girl. अगर ये हम कहते हैं she is a good girl, तो यहाँ पर क्या होगा, गुड जो है गर्ल नाउन की विशेषता बताता है, लेकिन गुड से पहले यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि गुड से पहले क्या है, ये वर्ड वेरी जुड़ा हुआ है। तो गुड से पहले ये वेरी वर्ड जुड़ा हुआ है, तो गुड क्या हो गया, गुड यहाँ पर एडजेक्टिव हो गया और वेरी क्या हो गया, Adverb हो गया। तो हम इस तरह से क्या देख रहे हैं कि इस तरह से हम क्या देखते हैं, ये वर्ड क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया, और वेरी क्या हो गया, ये वेरी जो है ये Adverb हो गया। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि वह शब्द, the word which qualifies an adjective. अब यहां क्रिया विशेषण वाला जो हिंदी में डेफिनेशन आप पढ़े हैं कि क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को क्रिया विशेषण कहते हैं, बात उससे और आगे बढ़ गई है। क्या कि एडजेक्टिव यानी विशेषण की विशेषता, यानी विशेषण वर्ड को अगर कोई वर्ड क्वालिफाई कर रहा है तो वह वर्ड, आपके दिमाग में एक कंफ्यूजन होगा कि एडजेक्टिव तो खुद नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताता है, and adjective is a word which qualify a noun और प्रोनाउन। तो फिर एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई अगर जो वर्ड करता है वो भी Adverb होता है। यहां पर दो एग्जाम्पल हमने दिया है, you are absolutely right, तो एब्सोल्युटली वर्ड क्या है, Adverb है, और राइट क्या है, एडजेक्टिव है। दूसरे एक सेंटेंस में she is very good girl, तो गर्ल क्या है, नाउन है, गुड क्या है, एडजेक्टिव है, और वेरी क्या है, Adverb है। ये वर्ड वेरी गुड की विशेषता बता रहा है, यानी गुड को क्वालिफाई कर रहा है, और गुड क्या है, गर्ल को क्वालिफाई कर रहा है। तो इस तरह इस सेंटेंस में हम क्या देख रहे हैं, she is a very good girl, तो वेरी वर्ड Adverb है जो गुड एडजेक्टिव की को क्वालिफाई कर रहा है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि adverb is a word which qualifies an adjective. अब आइए आगे देखते हैं।
थर्ड डेफिनेशन में अब जो आपने पढ़ा था वो आगे बढ़ता जा रहा है और डेफिनेशन के पैटर्न या उसके एक्सप्लेनेशन डिफरेंट होते जा रहे हैं जो आप पहले से पढ़ रखे हैं। अब यहां क्या है, adverb is a word which qualifies an adverb. अब देखिए Adverb क्या है, adverb is a word which qualifies an adverb. Adverb अपना ही विशेषता बताता है। पहले हमने क्या कहा, adverb is a word which qualifies a verb. Second में हमने क्या बताया, adverb is a word which qualifies an adjective. अब क्या है, ये थर्ड में हम बता रहे हैं कि adverb is a word which qualifies an adverb. She writes very carefully. या इसमें हम देखें you can run very fast. तो अब क्या देख रहे हैं यहां पर, अगर हम लिखें वेरी केयरफुली और दूसरे में वेरी और फास्ट, तो क्या देख रहे हैं, वेरी वर्ड क्या है, ये Adverb है, और फास्ट क्या है, ये भी Adverb है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि वेरी वर्ड जो है ये Adverb है, और केयरफुली क्या है, वो Adverb है। शी राइट्स वेरी केयरफुली, वह बहुत सावधानी से लिखती है। तो सावधानी पूर्वक और वेरी बहुत सावधानी पूर्वक, तो सावधानी पूर्वक केयरफुली ये भी Adverb है, और यहाँ पर वेरी ये भी Adverb है। सेकेंड सेंटेंस में आप देखिए you can run very fast. हम ये देखते हैं she runs fast, वह तेज दौड़ती है, तो रन्स की विशेषता फास्ट बताता है। तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि she runs fast, तो आप क्या देख रहे हैं, वह तेज दौड़ती है। लेकिन यहां फास्ट से पहले इस सेंटेंस सेकंड एग्जांपल में आपने क्या देखा कि फास्ट तो खुद ही Adverb है, she runs fast, इस सेंटेंस जो अभी मैंने लिखा है she runs fast, वह तेज दौड़ती है, लेकिन इस सेंटेंस में फास्ट से पहले वेरी लगा हुआ है और फास्ट भी Adverb है और वेरी भी Adverb है। इस तरह हमने क्या देखा, वह शब्द जो Adverb की विशेषता बताए तो वो Adverb है। और ऐसे हम दूसरी तरह से कह सकते हैं कि adverb is a word which qualifies an adverb itself. तो इस तरह से यहां पर राइट्स वर्ब है, वेरी Adverb है और केयरफुली भी Adverb है। रन क्या है? वर्ब है, वेरी Adverb है और फास्ट Adverb है। तो इस तरह क्या होगा कि word which qualifies an adverb means adverb is a word which qualifies an adverb. तो इस तरह से हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies a verb, adverb is a word which qualifies an adjective. और थर्ड में हमने क्या देखा कि adverb is a word which qualifies an adjective. आइए फोर्थ डेफिनेशन पर हम स्विच ओवर करते हैं। अब देखिए, adverb is a word, adverb is a word which qualifies a preposition. आपको अजीब सा लगेगा कि Adverb प्रेपोजिशन की विशेषता कैसे बताता है। तो इस सेंटेंस में अगर आप देखें तो क्या देखेंगे, दो वर्ड है, एक है एग्जैक्टली, एक वर्ड है इस सेंटेंस में जो आप क्या देखेंगे एग्जैक्टली, और इसके बाद क्या है ओवर। तो एग्जैक्टली क्या है, ये Adverb है, और ओवर क्या है, ये प्रीपोजिशन है। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये प्रीपोजिशन है। यहां पर देखिए, the bird flew exactly over his head. तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि वह शब्द the word which qualifies a preposition. अब प्रीपोजिशन की विशेषता बताने वाले शब्द को Adverb कहते हैं, या Adverb वह शब्द है जो प्रीपोजिशन की भी विशेषता बताता है। तो आपको लगेगा कुछ अटपटा, लेकिन ये फैक्ट है। ये अगर इस सेंटेंस को आप गो थ्रू करें, the bird flew exactly over his head, तो आप क्या देख रहे हैं, ओवर क्या है यहां, ये प्रीपोजिशन है, और एग्जैक्टली क्या है, Adverb है। बर्ड फ्लू, चिड़िया उड़ी, एग्जैक्टली ठीक ऊपर, ओवर क्या होता है ऊपर, और एग्जैक्टली क्या है ठीक ऊपर। तो ये ठीक वर्ड जो है ये ओवर की विशेषता बता रहा है, तो यहां पर ओवर एक प्रीपोजिशन है और एग्जैक्टली क्या है, Adverb है। फिर से हम थोड़ा रिकैपिचुलेट कर लेते हैं कि adverb is a word which qualifies a verb. Second में हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies an adjective. Third में हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies an adverb. Adverb adverb की भी विशेषता बताता है। And the fourth just I have discussed, adverb is a word which qualifies a preposition. और इसका एग्जाम्पल हमने बताया आपको, the bird flew exactly over his head. तो ओवर क्या है, प्रीपोजिशन है, और एग्जैक्टली क्या है, Adverb है। आइए फिफ्थ डेफिनेशन की ओर हम चलते हैं। तो इस तरह हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies a conjunction. तो कंजंक्शन क्या होता है? देखिए कंजंक्शन क्या होता है, ये योजक है, ये जोड़ने का काम करता है। कंजंक्शन को हम ऐसे कह सकते हैं कि टू या कंजंक्शन को हम कैसे कह सकते हैं कि कंजंक्शन, आप इस सेंटेंस में देखिए कि he killed her simply because. अब क्या है, ये सिंपली वर्ड क्या है और because क्या है। देखिए because क्या है, ये वर्ड कंजंक्शन है और यहां पर she killed her simply because she had refused to marry him. तो कंजंक्शन क्या है, ये ज्वाइनिंग वर्ड है और यहां पर आप क्या देख रहे हैं, कंजंक्शन को हम ऐसे कह सकते हैं कि कंजंक्शन यहां पर कंजंक्शन जो है ये हम ऐसे कह सकते हैं कि कंजंक्शन क्या करता है, ये ज्वाइनिंग वर्ड्स है, ये ज्वाइनिंग वर्ड्स है, ये ज्वाइन करता है। और इसमें आप क्या देख रहे हैं कि एक सेंटेंस है, एक सेंटेंस क्या है, he killed हर, और दूसरा सेंटेंस है she refused, यहां पर आप देखिए, यहां पर क्या है कि she had refused to marry him। तो आप क्या देख रहे हैं, दो सेंटेंस है, he killed her और she had refused to marry him। तो दो सेंटेंस को कंजंक्शन का काम क्या है, ये दो सेंटेंस को ज्वाइन करता है। He killed her एक सेंटेंस है, उसने उसे जान से मार दिया, he killed her, ये एक वाक्य है। और दूसरा क्या है, she had refused to marry him, उसने शादी से इनकार कर दिया था। अब आइए इसको अगर हम जोड़ेंगे तो क्या देखेंगे, she killed her because she had refused to marry him, उसने उसे मार दिया क्योंकि she had refused to marry him, क्योंकि उसने शादी से इनकार कर दिया था। अब इस because के पहले अगर सिंपली वर्ड हम ऐड कर दिए हैं तो ये सिंपली जो है क्या है, ये सिंपली वर्ड जो है ये Adverb है और because क्या है, कंजंक्शन है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि सिंपली वर्ड because को क्वालिफाई कर रहा है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि adverb is a word which qualifies a conjunction. अगर इसे हिंदी में हम कहेंगे he killed her, उसने उसे मार दिया, सिंपली because, सिर्फ इसलिए कि क्योंकि she had refused to marry him. तो आप क्या देख रहे हैं, because word conjunction है जिसको सिंपली वर्ड Adverb क्वालिफाई कर रहा है। तो इस तरह से हमने क्या देखा कि conjunction is a word which qualifies, sorry, adverb is a word which qualifies a conjunction. आइए हम थोड़ा सा फिर रिकैपिचुलेट कर लेते हैं कि adverb is a word which qualifies a verb, दूसरे में adverb is a word which qualifies an adjective, चौथे में ही adverb is a word पहले में हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies a verb. Second में adverb is a word which qualifies an adjective. Third में adverb is a word which qualifies an adverb. Fourth में adverb is a word which qualifies a conjunction. अब आइए फिफ्थ के बाद सिक्स्थ में adverb is a word. अब इसमें हम क्या देख रहे हैं कि adverb is a word which qualifies a sentence, यानी कि Adverb क्या है, पूरे वाक्य के क्या कर रहा है, ये Adverb पूरे वाक्य की विशेषता बता रहा है। अब देखिए कुछ वर्ड ऐसे हैं जैसे फॉर्चुनेटली, दूसरा वर्ड है यहां क्या है, अनफॉर्चुनेटली। तो ये वर्ड जो है fortunately he did not receive any injury, तो हम क्या देख रहे हैं, fortunately he did not receive any injury. तो पहला सेंटेंस क्या है कि he did not, क्या है, he did not receive क्या है, एनी इंजुरी, क्या है, एनी इंजुरी। एक सेंटेंस है he did not receive any injury, उसे चोट नहीं लगी। और इसके पहले, इस सेंटेंस के पहले फॉर्चुनेटली लिखा हुआ है, तो फॉर्चुनेटली क्या है, सौभाग्य से। He did not receive any injury, यानी ये वर्ड फॉर्चुनेटली Adverb है और ये पूरे वाक्य he did not receive any injury को क्या करता है, ये आपको क्वालिफाई कर रहा है। तो इस तरह हमने क्या देखा कि adverb is a word which qualifies a sentence. Adverb वह वाक्य है, सॉरी Adverb वह शब्द है जो पूरे एक वाक्य की विशेषता बताता है, और जिसमें मैंने लिखा है कि पॉजिटिव के लिए फॉर्चुनेटली और नेगेटिव मीनिंग के लिए अनफॉर्चुनेटली वर्ड का प्रयोग होता है। ये दोनों Adverb है, ये सेंटेंस के पहले लगकर क्या होता है कि किसी सेंटेंस की विशेषता बताता है। तो इस तरह हमने क्या देखा, अगर फिर से हम फिर रिकैपिचुलेट कर लेते हैं एक बार कि adverb is a word which qualifies a verb. Adverb is a word which qualifies an adjective. Adverb is a word which qualifies an adverb. Adverb is a word which qualifies a preposition. Adverb is a word which qualifies a conjunction. And adverb is a word which qualifies a whole sentence. पूरे वाक्य की विशेषता बताता है। Adverb is a word which qualifies a sentence. अब आइए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। आप सभी जानते हो कि एडजेक्टिव क्या करते हैं, एडजेक्टिव नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं, लेकिन कुछ स्पेशल सर्कमस्टेंसेज में Adverb नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं। तो इस तरह से हमने क्या देखा, यहाँ पे आप देखते हैं ओनली हरी हैज पास्ड और दूसरे में only they can save you. तो आप क्या देखते हैं, हरी वर्ड क्या है, देखिए हरी जो है ये नाउन है और दे वर्ड क्या है, दे वर्ड जो है ये प्रोनाउन है। और इसके पहले, इन सब के पहले क्या लगा हुआ है, ओनली, और ओनली क्या है, ये Adverb है। तो जनरली हमने क्या देखा कि नाउन और प्रोनाउन की विशेषता तो कौन क्या बताता है, एडजेक्टिव बताते हैं, लेकिन कभी कभी समटाइम्स Adverb नाउन को स्पेसिफाई करता है, क्वालिफाई करता है, और कभी कभी Adverb क्या करता है, ये आपको प्रोनाउन को भी क्वालिफाई करता है। तो इस तरह हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन, यानी कि कुछ खास परिस्थिति में, कुछ खास सेंटेंस में Adverb नाउन को और Adverb प्रोनाउन की को क्वालिफाई करता है। तो इस तरह हमने क्या देखा, adverb is a word which qualifies noun और प्रोनाउन। एग्जाम्पल्स में हमने क्या देखा कि ओनली हरी हैज पास्ड, सिर्फ हरी पास हुआ है।
तो और दूसरे में only they can save you, सिर्फ वे लोग आपको बचा सकते हैं। तो सिर्फ और वे लोग क्या है? प्रोनाउन है, सर्वनाम है, और सिर्फ वर्ड क्या है? Adverb है। तो इस तरह ओनली they, यहां पर हमने क्या देखा कि ओनली वर्ड दे प्रोनाउन की क्वालिफाई कर रहा है, विशेषता बता रहा है। और पहले वाक्य में ओनली हरि, हरि क्या है? नाउन है, और ओनली क्या है? Adverb है। इस तरह ओनली हरि हैज पास्ड, केवल हरि पास्ट हुआ है। और दूसरे में only they can save you, केवल वे लोग आपको बचा सकते हैं। तो इस तरह क्या हुआ? Adverb is a word which qualifies noun और प्रोनाउन। तो इस तरह से हम फिर से एक बार रिकैपिचुलेट करते हैं। तो देखिए पहले हमने क्या देखा कि adverb is a word which qualifies a verb. Adverb वह शब्द है जो क्रिया की विशेषता बताता है, इसलिए इसे क्रिया विशेषण कहते हैं। अब नेक्स्ट में adverb is a word which qualifies an adjective. Adverb वह शब्द है जो विशेषण की विशेषता बताता है, एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर। थर्ड में adverb is a word which qualifies an adverb. Adverb खुद अपना ही विशेषता बताता है। फोर्थ में adverb is a word which qualifies a preposition. Adverb preposition की विशेषता बताता है। फिफ्थ में हमने क्या देखा? Adverb is a word which qualifies a conjunction. और सिक्स्थ में adverb is a word which qualifies a conjunction. And finally adverb is a word which qualifies noun और प्रोनाउन। तो आइए इस तरह हमने देखा कि Adverb किसका? वर्ब का, Adverb एडजेक्टिव का, Adverb खुद अपना Adverb का, Adverb प्रीपोजिशन का, Adverb कंजंक्शन का, Adverb सेंटेंस का और Adverb नाउन और प्रोनाउन की को क्वालिफाई करता है। और इस पे बेस्ड हमें जब भी क्वेश्चन आएगा तो हम उसे सॉल्व करेंगे। आइए तो इस तरह हमने देखा कि इनके जो एडवर्ब्स के जो डिफरेंट डेफिनेशंस हैं, तो उसके बेस पे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। आप इसे अच्छी तरह रिवाइज कर लीजिएगा और फर्दर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में हम Adverb से रिलेटेड Adverb का यूजेस कहाँ कहाँ होता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो और आप इसे सारे डेफिनेशंस को ठीक से रिवाइज कर लीजिएगा। Thank you for being with us. If you have any problem, you can write in the comment section, and I would like to request you to please subscribe our channel Gyan Niti Towards Success and like it so that encourage us to give you more and more relevant information to you. Thank you so much.